अस्सलाम वालेकुम, मैं मदरसा मौलाना आज़ाद अपर प्राइमरी स्कूल की हिंदी की टीचर्स। आज हम कक्षा तीन का हिंदी सब्जेक्ट पढ़ेंगे, जिसमें हमारा टॉपिक है व्याकरण। व्याकरण व्याकरण में भाषा। भाषा एक ऐसा साधन है जिसकी सहायता से मनुष्य अपने विचार दूसरों के सामने बोलकर, लिखकर प्रकट करता है। मनुष्य यानी इंसान, यानी हमारे अपनी बातचीत का जो तरीका है उसमें हम अपने विचारों को यानी दूसरों को समझाने के लिए जिस चीज़ का यूज़ करते हैं, जिस चीज़ का उपयोग करते हैं, उसे हम भाषा कहते हैं, जिसे दूसरों को जल्दी समझ में आ जाए, यानी जिसकी सहायता से मनुष्य अपने विचार दूसरों को बोलकर या लिखकर भी समझा सकता है। भाषा के रूप मौखिक, लिखित। मौखिक यानी ऑरल, लिखित यानी रिटन। ऑरल यानी मुँह से बोलकर, रिटन यानी लिखकर। मौखिक भाषा, जिस भाषा को हम मुँह से बोला जाता है और कानों से सुना जाता है। मौखिक भाषा में सिर्फ मुँह से बोला जाता है और कानों से सुना जाता है, इसमें लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, इसे हम मौखिक भाषा कहते हैं। लिखित भाषा, जिस रूप से हम पढ़कर तथा लिखकर अपने मन के भावों व विचारों को समझते समझाते हैं, यानी लिखित भाषा में हमारे जो भी विचार है या दूसरों के विचार को हम पढ़कर लिखकर अपने मन के भावों विचारों को समझाते हैं, जो समझाने का तरीका होता है उसे हम लिखित भाषा कहते हैं, जिसके द्वारा हमारे लिखित यानी हम लिख कर भी दूसरों को अच्छे से समझा सकते हैं और वो समझ सकते हैं। तो आपको ये काम अपनी नोटबुक में लिखना है और इसको याद करना है। अब आपको न्यू पेज पर हेडिंग लगानी है लिंग यानी जेंडर, पुल्लिंग स्त्रीलिंग। पुल्लिंग यानी पुरुष, स्त्रीलिंग यानी स्त्री। जैसे मैंने पेज पर हेडिंग लगाई, एक तरफ पुल्लिंग लिखा और स्त्रीलिंग, वैसे आपको भी अपनी नोटबुक में ऐसे हेडिंग लगानी है। एक नंबर पर छात्र छात्रा, बाल बाला, दादा दादी, चाचा चाची, देवर देवरानी, नाना नानी, फूफा फूफी, गुड्डा गुड़िया, शेर शेरनी, मोर मोरनी। तो आपको ये सारा होमवर्क अपनी नोटबुक में करना है और इसको याद करना है। अल्लाह हाफिज़।